आप में से बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ सकता है, कैसे और ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करें, कैसे हर चीज़ को अच्छे से और कर पाएं। और आप सबको पता है कि confidence is the key to success. So successful होने के लिए कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है, उसके बिना कोई भी आदमी सक्सेसफुल नहीं होता लाइफ में। बट बहुत बार जैसे आप कॉन्फिडेंट बनना चाहते हैं, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप बहुत सारे चीज़ें करना चाहते हैं। बट एक चीज़ जब तक आप ये नहीं करेंगे और इसको नहीं समझेंगे, आप कुछ भी कर लें, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस हमेशा के लिए नहीं बढ़ेगा। तो क्या करना है, सबसे जो पहला ब्लॉक है, जो सबसे बड़ा ब्लॉक है सेल्फ कॉन्फिडेंट होने का, उसको हटाना है। वो क्या है? सेल्फ क्रिटिकल होना। यस, वो क्या है? अपने ऊपर हमेशा डाउट करना। जो लोग हमेशा अपने आप को डाउट करते रहते हैं, अपने अंदर खामियां ढूंढते रहते हैं, अपने अंदर वीकनेस ढूंढते रहते हैं, अपने आप को क्रिटिसाइज करते रहते हैं, वो चाहे फिर कुछ भी कर लें, कितना भी पढ़ाई कर लें, कितनी बड़ी डिग्री भी ले लें, कहीं पे नौकरी भी कर लें, कुछ भी कर लें, वो कभी पूरी तरह से सेल्फ कॉन्फिडेंट नहीं बन पाते। ये आपको समझना जरूरी है। और ये सेल्फ क्रिटिसिज्म जो होता है वो आता कहाँ से है? पहले ऐसे होता है कि आसपास के लोग आपको क्रिटिसाइज करते हैं या कोई आपका मजाक उड़ाता है, दोस्त होते हैं स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम में, वो आपको कुछ बोल देते हैं, आपका मजाक उड़ाते हैं। फिर आप ऐसे लोगों के आसपास होते हैं जो आपको पहले क्रिटिसाइज करते हैं और आपके अंदर वीकनेसेस ढूंढ के आपको बताते हैं। या बहुत बार ऐसे होता है कि आपके अंदर वो वीकनेस होता नहीं है या उसका कोई वैल्यू नहीं होता है, बट वो बार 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 उसका मजाक उड़ाते हुए, उसको बताते हुए आपको ये एहसास करा देते हैं, ये आपका बिलीफ बना देते हैं कि ये आपका वीकनेस है या आप में ये खामियां हैं या ये आपको इसके लिए लोग क्रिटिसाइज करते हैं या इसके लिए आपको लोग पसंद नहीं करते हैं या इसके लिए आप सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। फिर थोड़े टाइम बाद क्या होता है, आप सुन सुन के पहले तो आपको अच्छा नहीं लगता, पहले गुस्सा आता है, पहले आपको लो फील होता है, फिर धीरे धीरे ना आप उसको अपने माइंड में एक्सेप्ट कर लेते हैं। जैसे आप उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं वो आपके माइंड में चला जाता है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में चला जाता है, अंदर चला जाता है, डीप तक चला जाता है, बिलीफ सिस्टम तक चला जाता है। फिर क्या होता है, आप अपने आप को क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं, आप अपने अंदर वीकनेसेस ढूंढना शुरू कर देते हैं। फिर तब आपको कोई बिजनेस करना है, कोई इंटरव्यू के लिए जाना है, किसी चीज के लिए, आप सबसे पहले अपने अंदर क्या ढूंढते हैं, आपकी वीकनेसेस, क्या कमियां हैं, उन चीजों को ढूंढते हैं। और फिर उसके लिए आप अपने ऊपर कभी गुस्सा करते हैं, कभी आप अपने ऊपर दुखी हो जाते हैं। तो ये करते करते आपका सेल्फ क्रिटिसिज्म है वो बड़ा होता जाता है, वो स्ट्रांग होता जाता है। और वो आपका सेल्फ क्रिटिसिज्म जितना स्ट्रांग होगा, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस उतना वीक होगा। सेल्फ क्रिटिसिज्म जितना बड़ा होगा, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस उतना छोटा होगा। सो फिर आप एक तरफ आपको फिर पता चलता है कि नहीं, मैं कॉन्फिडेंट नहीं फील कर रहा हूं, मुझे और कॉन्फिडेंट होना है, क्योंकि तभी जाके मुझे वो जॉब मिलेगा, तभी जाके जॉब में प्रमोशन मिलेगा, तभी जाके मैं बिजनेस बेटर कर सकता हूं, तभी मैं सेल्स बेटर कर सकता हूं, तभी मैं चीज़ों में, चाहे पर्सनल लाइफ हो, चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो, सोशल लाइफ हो, मैं अच्छे से आगे बढ़ सकता हूं। फिर आप कोशिश करते हैं कि अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए, और मैं भी आप फिर पर्सनल पर्सनालिटी डेवलपमेंट का क्लास लेते हैं, आप कुछ और करते हैं, कुछ कोर्सेस करते हैं, बट सब कुछ कर लेने के बाद भी अगर आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस अच्छे से नहीं बढ़ता तो आप वही रुके हुए हैं, क्योंकि जो आपका सेल्फ क्रिटिसिज्म है वो इतना बड़ा बन चुका है कि अब आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस किसी भी तरह से उससे बड़ा नहीं बन पा रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके अंदर जो बातें चल रही, जो सेल्फ टॉक चल रहा है, उसको पहले सुनो। आपको समझो कि आप अपने आप को कितना क्रिटिसाइज कर रहे हो, आप अपने आप को जो वीकनेसेस ढूंढ के बता रहे हो, क्या वो सही है या क्या उसका कोई वैल्यू है, कोई मतलब है उसका। तो आप सबसे पहले जब आप अपने आप को क्रिटिसाइज करना बंद करोगे, अपने सेल्फ क्रिटिसिज्म को बंद करोगे, तभी आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ये सबसे बड़ा की है। आप दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोगों को देख रहे हैं किसी भी फील्ड में, वो सक्सेसफुल हैं इसलिए क्योंकि वो सेल्फ कॉन्फिडेंट हैं, और इसलिए ताकि उनका जो फोकस होता है, उनका जो ध्यान होता है अपने स्ट्रेंथ के ऊपर होता है। जो भी उनमें अच्छा होता है, जो भी स्ट्रांग होता है, जो भी बेस्ट क्वालिटीज होती है, वो उसको ध्यान देते हैं। उसके साथ उनके अंदर बहुत सारी वीकनेसेस भी होती हैं, बहुत सारी खामियां भी होती हैं, बट वो क्या करते हैं, अपने स्ट्रेंथ पे फोकस करते हैं, अपने क्वालिटीज पे फोकस करते हैं। तो तभी उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस ज़्यादा होता है, बड़ा होता है, और उनका सेल्फ क्रिटिसिज्म जो है वो छोटा होता है। उसी तरह से आपको अगर सेल्फ कॉन्फिडेंट होना है, जिंदगी में सक्सेसफुल होना है, तो सबसे पहला चीज करना है कि अपना जो सेल्फ क्रिटिसिज्म है उसको छोटा करना है, अपने आप को क्रिटिसाइज करना बंद करना है, अपने अंदर खामियां ढूंढना बंद करना है, अपने वीकनेसेस पे कम ध्यान देना है और अपने स्ट्रेंथ पे ज्यादा ध्यान देना है। तभी आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ेगी। और जैसे जैसे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस पे ध्यान ज़्यादा बढ़ेगा, सेल्फ क्रिटिसिज्म से कम होगा, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। और जब आपका सेल्फ क्रिटिसिज्म छोटा होगा तो सेल्फ कॉन्फिडेंस अपने आप बड़ा बन जाएगा। सो, इसको आप आज से ही शुरू करो, अपने आप को क्रिटिसाइज करना बंद करो और ऐसे लोगों के आसपास रहना या घूमना बंद करो जो आपको बार बार क्रिटिसाइज करके आपको आपके सेल्फ क्रिटिसिज्म को स्ट्रांग करते हैं। आप देखना थोड़े ही टाइम में आपका जो सेल्फ क्रिटिसिज्म है वो छोटा होता जाएगा और सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो बड़ा होता जाएगा। सो, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, ये आपको लगा कि कुछ जो चीज़ है आप करना चाहते थे और आप मिस कर रहे थे, तो आप इसको करना स्टार्ट करो। इस वीडियो को आप लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ आप शेयर करो, ताकि जितने ज़्यादा लोग और ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंट बनेंगे उतना ही आपका सर्कल जो है पॉजिटिव होगा। और आप अगर नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, सो that मैं ऐसे और बहुत सारे वीडियोस आपके साथ शेयर करूंगा जो आपको लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए हेल्प करेगा।
और आप कमेंट में बताएं ये वीडियो आपको अगर बहुत अच्छा लगा है। So thank you, thank you, thank you. मैं ajaya mishra, आपका mentor, guide and coach. Thank you so much.